दिल्ली मुंबई एक्सप्रेश वे का पहला चरण बनकर तयार हो गया है आई प्रधान मंतरी मोधी पहले फेस दिल्ली से दौसा तक के तहट 246 किलोमीटर लंबे दिल्ली दौसा लालसोट खंड का उधगाटन करेंगे 240 किलोमीटर लंबे इस फेस को आज से पब्लिक के लिए खोल दिया जाएगा फेस बन के उधगाटन से दिल्ली और जैपूर के बीच का सफर आसान हो जाएगा 12,150 करोड रुपए से अधिकी लागत से बना दिल्ली मुमरी एक्सप्रेस बे का यह फेला खंड पूरे छेतर के आर्थिक विकास को वड़ावा देगा यह रूप करते हैं कारिक्रम इस्थलका जहाँ पर परदान मंतरी नरेंदर मोदी एक्सप्रेस बे के उधगाटन के लिए मंच पर पहुँच गए है राजस्तान के गवणर स्रीक कलराज जी राजस्तान के मुख्यमंतरी स्रीमान अशोग गहलोज जी हरियाना के मुख्यमंतरी स्रीमान मनोहरलाल जी केंदरीय मंतरी मंडल के मेरे सहयोगी नितिन गड़करी जी गजेंदरसी सेकावज जी विकेशी जी अन्य सभी मंतरी गाण स्रांसत गाण अन्य महानुभाव देवी और सज्जन आज दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे के पहले चरण को राज को समर्पित करते विए मुझे बहुत गर्व हो रहा है ये देश के सबसे बड़े और सबसे आधुरिक एक्सप्रेस वे में से एक है ये विक्सित होते भारत की एक और भव्य तस्वीर आए मैं दोसा वास्यों को सभी देश वास्यों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ भाई और बैनों जब ऐसी आधुरिक सडके बनती है आधुरिक रेल्वे स्टेशन रेल्वे ट्रेक मैट्रो एरपोर्ट बनते हैं तो देश की प्रगति को गती मिलती है दुनिया में ऐसे अनेक अध्यन है जो बताते हैं कि इंफ्रास्ट्रक्टर पर लगाई यह इराशी जमीन पर कई गुना ज़्यादा असर दिखाती है इंफ्रास्ट्रक्टर पर होने वाला निवेश उससे भी अधिक निवेश को आकरसित करता है बीते नव वर्षों से केंद सरकार भी दिनंतर इंफ्रास्ट्रक्टर पर बहुत बड़ा निवेश कर रही है राजस्तान में भी हाइवे के लिए बीते वर्षों में पच्चास हजार करोड रुपे से अधिक दिये गए हैं इस वर्ष के बज़ेट में तो हमने इंफ्रास्ट्रक्टर के लिए दस लाग करोड रुपे की व्यवस्ता की है ये 2014 की तुलना में पांच गुना अधिक है इस निवेश का बहुत बड़ा लाब राजस्तान को होने वाला है यहां के गाउं, गरीब और मंद्वर के परिवारों को होने वाला है साथियों, जब सरकार हाइवे, रेलवे, पॉर्ट, एरपोर्ट उस पर निवेश करती है जब सरकार अप्टिकल फाइबर भिछाती है, डिजिटल कनेक्टिविटी बढ़ती है जब सरकार गरीबों के करोडों घर बनाती है, मेडिकल कॉलेज बरभाती है सामान निमानवी से लेकर व्याखपार कारोबार करने वालों तक छोटी दुकान लगाने वालों से लेकर बड़ी इंडिस्टी तक सभी को बन मिलता है सिमेंट, सरिया, रेत, बजरी, ऐसे हर सामान के व्यापार से लेकर ट्रांसपोर्ट तक हर कोई से लाभामिनित होता है इन उद्योगों में अनेक नए रोजगार बनते हैं जब दुकान का कारोबार जरा फलता फुलता है तो उसमें काम करने वाले भी बढ़ते हैं यानि जितना अधिक इंफ्रास्रेक्टर पर निवेश होता है उतना ही अधिक रोजगार भी बनता है दिल्ली, मुंबे, एक्सप्रेट्वे के निर्मार के दवरान भी ऐसा अनेक लोगों का उसर मिला है साथियों, आधिनिक इंफ्रास्रेक्टर के निर्मार का एक और पक्षबी है जब इंफ्रास्रेक्टर बनगर तहियार हो जाता है तो किसान हो, कॉलेज दब्तर आने जाने वाले लोग हो ट्रक टेम्पो चलाने वाले लोग हो, व्यापारी हो सबको अनेक प्रकार के सुविदाएं तो बढ़ती हैं, उनकी आर्थिक गतिविदी भी बढ़ती है अब जैसे दिल्ली दो साल आल सोट के बीश ये एक्स्प्रेस बेबन गया है अब जैपूर से दिल्ली के सफर में पहले जो पाच्छे गंटे लगते थे वो अब इसके आदे समय में हो जाएगा आप सोचिए इससे कितने बड़े समय की बचत होगी इस पूरे छेत रगे जो साथी दिल्ली में नोकरी करते हैं, कारोबार करते हैं अन्य काम के लिए आना जाना होता है वे अब आसानी से अपने घर शाम को पहुंच सकते हैं ट्रवक, ट्रेम्पो वाले साथी जो सामान लेकर दिल्ली आते जाते हैं उन्हें अपना पूरा दिन सडक पर बिताना नहीं पड़ेगा जो छोटे किसान है, जो परशुपालग है वो अब आसानी से कम खर्च में अपनी सबजी, अपना दूद, दिल्ली बेच सकते हैं अब देरी होने के वज़े से उनका सामान रास्ते में खराब होने का खत्रा भी कम हो गया है भाई और बैनों, इस एक्सप्रेस वे के इर्दगीर ग्रामी हाड बनाए जा रहे हैं इससे जो स्थानिय किसान है, मुनकर है, हस्त सिल्पी है, वे अपने उत्पात आसानी से बेच पाएंगे दिल्नी मुंबई एक्सप्रेस वे से राज़तान के साथ साथ हरियाना, मत्रदेश, गुजरात और महाराष्टर के अनेग जिलों को बहुत लाब होगा हरियाना के मेवात और राज़तान के दोसा जिले, ऐसे जिलों में कमाई के नए साधन तयार होने वाले हैं इस आधुनिक कनेक्टिविटी का लाब, सरिस्का टाइगर रिजर्व, केवलादेव और रन्थंबोर नेशनल पार्क, जैपूर, अजमेर जैसे अनेग परियाटक स्थलोकों भी होगा देश और विदेश के परियाटकों के लिए राज़स्तान पहले ही आकर्शक रहा है, अब इसका आकर्शन और बढ़ जाएगा साथियों, इसके लिए अवा आत्ती और परियोजनाओं का सलान्यास हुआ है, इन में से एक परियोजना जैपूर को इस एक्सप्रेस वे से डारेक्ट कनेक्टिविटी देगी इसे जैपूर से दिली तक का सफ़र सिर्फ ढाई गंट, तीन गंटेस कर रह जाएगा दूसरी परियोजना, इस एक्सप्रेस वे को अलवर के पास, अंबाला कोटपुतली कोरिडोर से जोड़ेगी इस से हर्याना, पंजाब, हिमाचल प्रदेश और जमु कश्मीर से आने वाली गाड़िया, पंजाब, गुजरात, मद्धप्रदेश और महराज्चन के तरफ आसारी से जा सकेगी एक और परियोजना, लाल सोट करोली सड़क के विकास की है, ये सड़क भी इस खेत्र को ना सिर्फ एक्सप्रेस वे से जोड़ेगी, बलकि खेत्र के लोकों का जिवन आसार बढ़ाएगी साथियों, दिल्नी मुंबई एक्सप्रेस वे और वेस्टरन डिडिकेटेड फ्रेट कोरिडोर, ये राजिस्तान की देश की प्रकतिके दो मजबुस्तम बनने वादे हैं इस प्रोजेक्स आने वाले समय में राजिस्तान सहीत इस पूरे खेत्र की तस्वीर बदल देवादे हैं इन दोनों प्रोजेक्स से दिल्नी मुंबई इंडिस्टिल कोरिडोर को ताकत मिलेगी ये रोड और फ्रेट कोरिडोर, हर्याना वर राजिस्तान सहीत पस्तिम भारत के अनेक राजियों को बंदर गाहों से जोडेंगे इससे लोजिस्टिक से जुडेंगे, टांस्पोर्ट से जुडे, बनारन से जुडे, अनेक प्रकार के उद्योगों के लिए नई-नई संभावनाए अभी से ही बननी शुरू हो जाएगे सात्यों, मुझे खुशी है कि इस एक्सप्रेस वे को आज पी-म गति-शक्ति नेश्टनल मास्टर प्लान से भी सक्ति मिल रही है गति-शक्ति मास्टर प्लान के तहट इस एक्सप्रेस वे में 5G नेटवर्क के लिए जरुरी अप्टिकल फाइवर बिछाने के लिए कोरिडर रखा गया है बिजिली के तारों और गेस पाइपलाइन के लिए भी जगत छोड़ी गई है जो अतिरिक जमीन है उसका उप्योग सौर उर्जा के उत्पादन और वेर हाउसिंग के लिए उप्योग किया जाएगा ये सारे प्रयास भविश्वें करोडों रुपिये बचाएंगे देश का समय बचाएंगे साथियों सबका साथ सबका विकास रज़िस्थान और देश के विकास के लिए हमारा मंत्र है इस मंत्र पर चलते हुए हम एक सक्षम समर्थ और समर्द भारत बना रहे हैं अभी मैं यहां तो बहुत ज़्यादा लंबा नहीं समय लेता हूँ लेकि अभी 15 मिनिट के बाद मुझे पास में ही एक सारवजनी कारका में बोलना है बहुत बड़ी तादाद में राज़िस्थान के लोग महां इंतजार कर रहे हैं इसलिए मैं बाकी सारे विशे वहां जनता जनादन के सामने रखूंगा एक बार फिर आप सभी को आधुनिक एस्प्रेस वे की बहुत बहुत बदाई देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद